अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूँ आपके साथ रेणु तिवारी। ये हमारा खास प्रोग्राम है फिट है तो हिट है, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं कि अगर आपका ऑक्सीजन लेवल कंट्रोल में नहीं है, ऊपर नीचे हो रहा है, तो कैसे आप घर पर ही कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने ऑक्सीजन लेवल को मेंटेन कर सकते हैं। देखिए पूरा वीडियो और जानिए घर में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल करके आप ऑक्सीजन लेवल को बैलेंस में ला सकते हैं। कोरोना वायरस की दूसरी लहर का सबसे गहरा और विपरीत असर मरीजों की सांस पर पड़ा है। पूरे देश में कोरोना मरीजों के शरीर में ऑक्सीजन की कमी देखी जा रही है, जिसके कारण न केवल ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी हो रही है, बल्कि बहुत से लोगों को अपनी जान भी गंवानी पड़ी है। हालांकि ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल के थोड़ा कम होने पर पैनिक होने की ज़रूरत नहीं होती है। इस स्थिति में अगर मरीज चाहे तो खुद घर पर कुछ तरीकों को अपनाकर अपना ऑक्सीजन लेवल जो है वो मेंटेन कर सकता है। सबसे पहले आपको बताएंगे कि कैसे आप ऑक्सीजन लेवल को प्रोनिंग के सहारे मेंटेन कर सकते हैं। घर पर रहते हुए मरीजों के लिए शरीर में ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाने का सबसे बेहतरीन उपाय है प्रोनिंग। इसकी सलाह स्वास्थ्य मंत्रालय भी देता है। अगर आपका ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल बयानबे से तिरानवे प्रतिशत है तो इस उपाय को अपनाने से आपको तुरंत लाभ होगा। इसके लिए आप पेट के बल लेट जाएं और एक तकिया गर्दन के नीचे रख लें और दो तकिए चेस्ट और पेट के नीचे रख लें और दो तकिए पैर के नीचे रख लें। अब आप आराम से लेटकर लंबी सांस लें। आप अपनी क्षमता के अनुसार इसे पाँच मिनट से लेकर आधे घंटे तक कर सकते हैं। इसके अलावा आप सामान्य से कुछ व्यायाम करके भी अपने ऑक्सीजन लेवल को मेंटेन कर सकते हैं। एक्सपर्ट कहते हैं कि अगर आप कोविड पॉजिटिव नहीं हैं या फिर आपको पर्यावरण से ऑक्सीजन प्राप्त करने में समस्या हो रही है तो आप कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज के ज़रिए अपने शरीर में ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको डीप ब्रीदिंग से लेकर अनुलोम विलोम, ओम चैटिंग जैसे प्राणायाम करने चाहिए। इससे शरीर में ऑक्सीजन का स्तर बढ़ेगा और साथ ही नकारात्मक जो माहौल होगा और तनाव से भी आप मुक्ति पा सकते हैं। इसके अलावा बहुत ज़्यादा देखा गया है कि नेबुलाइज़र का लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो आपको एक बात क्लियर कर दें कि अगर आपको ऑक्सीजन का प्रॉब्लम हो रहा है तो नेबुलाइज़र उसमें काम नहीं आता है। ऑक्सीजन जो होता है वो काम आता है। कोरोना काल में ऐसा माना जाने लगा है कि नेबुलाइज़र की मदद से शरीर में ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ाया जा सकता है, लेकिन हेल्थ एक्सपर्ट बताते हैं कि यह वास्तव में एक मशीन है जिसकी मदद से आप लंग्स में दवा भेज सकते हैं।
ये कुछ ऐसा ही है जिस तरह से इंजेक्शन लेने के लिए सिरिंज का इस्तेमाल किया जाता है। नेबुलाइजर की मदद से लंग्स में दवा बहुत ही तेज़ी से पहुंचाई जा सकती है। ये आपके शरीर में ऑक्सीजन लेवल से जुड़ा नहीं होता है, इसलिए नेबुलाइजर का जो मदद है वो आपको लंग्स तक जो भी आप चीज़ पहुंचाना चाहते हैं उसमें मदद करती है, ना कि आपके ऑक्सीजन लेवल को मेंटेन करने में मदद करती है। नेबुलाइजर से आप भाप ले सकते हैं। अगर आपको गले में या फिर आपको चेस्ट में किसी भी तरह का इन्फेक्शन है तो उसके लिए नेबुलाइजर का प्रयोग कर सकते हैं। आपको सांस लेने में दिक्कत होती है तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन ऑक्सीजन लेवल मेंटेन करने में नेबुलाइजर बहुत ज़्यादा प्रयोग में नहीं आता है। तो आज हमने आपको बताया कि कैसे अगर आप घर पर ही हैं और आपका ऑक्सीजन लेवल जो है वो ऊपर नीचे है तो आप तुरंत पैनिक ना करें। आप घर पर ही कुछ चीज़ें अपनाकर अपने ऑक्सीजन को मेंटेन करें और अगर इसके बाद भी चीज़ें कंट्रोल नहीं होती हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और अपने मरीज को अस्पताल लेकर जाएं।